क्लासे जिसे विज्यार अधियारी रेशों से रुमस करता है रेशम, रेशम सिर्ख के रेशने की चातों रेशे होते हैं, रेशम के कीट रेशम के खाइपरों वो बनाता है, रेशम काप करने के लिए रेशम की भीचों को पालना, रेशम भीच पालना, रेशम भीच पालना, अधाधा हमें पता है। आपने माता पिता मा चाचा-चाचे से इंग रूचाओगा। कि रेसब या रेसब शाड़िया किस पनकार से बनाई जानी है। रेसम कीवह का झिवीत है। मादा रेशम कीट अंडे देते जिने लागवा निकलते हैं, जो केटर पिलर या रेशम कीट कहलाते हैं, यह आकार में निकलते हैं, जब केटर पिलर अपने जिरोन चक्कत की अगली अभस्ता में प्रवेश के लिए यह यह पीऊपास या कोशित कहलाता है, यह इपने इक इत इत जाल पूलेता है, वो जाल इसे इत इसतान में बने, देने में साइटा करता है, फिर वो अभरी जी, संक्याने आठी रूप में आपने देखा हुआ केटर्ट पिलर में प्रोटें से बनाई पडाट सकल करता है जो पठोड़ोगोगोग सूप का रिश्म बन जाता है जल्दी ही केटर्ट पिलर से वो पुभी तरह से रिश्म के रिश्म से रखनेता है और यूपा बन जाता है यह आवरभ पुभूल के लाता है घीट का इसके आगे काविकास पुभूल के इतर होता है जैसे आपके पित्ति को देखा होगा या पत्ति के उपा यह अपने अनेत्ते रिश्म का जागा रेशम के पूपोल से प्राव्ट रेशों से तयार क्या जाता है रेशम के तरहे पूस्व के होते हैं और जब एक दूसरे से काफी अलग दिखाई पेते हैं रेशम पूसरे प्राव्ट रेशम के पूसरे समाने रेशम के तरहे होते हैं लचिना होता है रेशम की पालवलता का हमारे भारत पे सरवर्थन भारत का प्राचीन दफसाई है भारत दफसाई किस तरक प्रपाउट अधिक रेशम की पालवलता करता है धवी पकार के रेस और विवस्त्रों पर विद्र दिदागे और अध्यावों आपदाए आपको पता सकते हैंकों कि किन विद्र दिदागे और किसी कुद्री ससले सुद्रेशं और शुद्रेशं एक धादा लेदिए और इसके जल्दे की गर्फ उत्री जैसी लगती है सुद रेशन जैसी यह आपने देखा हुआ जिवन चक्र में रेशन के जिवन चक्र विवीर कुशना होगे चिकर काट कर लीजिए अपने अध्यामक्जी को पताएं और कोबूर से रेशन के लिए रेशन कोई को पालानाता है उनके कोबूरों कुझे फिल्द करके रेशन के खाईबन बाव केलाते हैं रेशन के पालनाते हैं अंडों को साधाने से कफे की पठियों मत्मा कादस पर सग्रहित करके इने सब केट पालगों बेचा जाता है जो पालग या किसां अंडों को स्वास्ते करिश्टियों चित ताव और आधका की अनुकूर इस्टितियों में रखते हैं अंडों को प्यूक्त ताव का घृरम जाए तब हो किया जाता है जब सेटूद केट्सों पर कई नई पतियां आती हैं लारवा को केट्व के लगवारे सब कुटी खेलाते हैं तित रात खाते रहते हैं और आप साइज में काफी पड़े हो जाते हैं लारवा को सेटूद की ताजों कटी पतियों में साथ पांस क स्वस्थे में इलागा जाता है 25-25 दिलों के माद उनको उनमें से रेस्म का दागा निखाला जाता है रेस्म की खोज का यथा समय संब्द्रा अध्यार है एक प्राजीत जीनी क्युदंती ने संब्राट रुभावती में संब्रागी सी लूप चीवे अपने पधिचे में उगने वाले सहसूत के वर्षों के पत्यों के संब्रस्थ वदे का कारण पता लगाने लिए का था तो संब्रागी ने पाया की सपेव कर्मी सेतूत की पत्यों को उठा रहे हैं उसे पता चला केव केटर की लंच खाना प्रद कर देते हैं कोकून बनाने के लिए बाल पास के बने छोटे-छोटे कक्सों में चले जाता है और तेह यारपी जाती है कोकून जुड़ जाता है पेटर के नरक्वारे सब की कोकून बनाता है इसके बीतर बीपाप पिक्सित होता है रेसम का संसाहत रेसम फाइबर प्राप करने के लिए कोकूनों की पड़ी संक्चा में पड़ी संक्चा में पड़ी संक्या में विक्सित किया जाता है लेसर्ण फाइबर प्राफ करने के लिए कुप बड़ी धेली का कुपियों किया जाता है। इस प्रक्रम में रेशम के हाईवार प्रचप को जाता है और रेशम के रूप में कुप्यों के लिए कोपून में से लिसे निकालने के पसाद उन से जागे बनाने की परकिरिया रेशम की रिलिंग प्यालाती है रिलिंग इस मझेशम निकालती है फिर रिशम के लद्यागी की रिखन जाती है ऑद्यायक को कि रिलिंग हो जाता है कुद्गुरों को रा रेशम की इन्ने तापों से वस्तर बनाते हैं जैसे हम दर्विका होगा, वोपूल करती दो होगा, इदिली, अपी माचार, इसरों की पालार, उन कटाई, इसरों की केटल केलार समाधा, इस परकार से हम लोगोंने रेसर बनानी की जिनी हमारी भार कुए, इसलिए रेसरों से बस्त बनाने का तारिये हमुदी पेवाने पर चलता है और रेसम से धागे बनाएबाते हैं, रेसम की टों में रेसम भेर, बक्री, याख से खुन प्राप की जाती है चता रेसम उन्ज हतुव्रे से हैं, उन्ज, दामा और गल्वborough के वालों को चूर्ण प्राप करने के लिए सरसाह प्राप करने में पाला जाता है भेड के शरीर से बालों को उतार कर पहले अभी मारजा जाता चटाई की जाती है और फिर सुरने की बात उने प्राप कर उनसे प्राप के जाती है अपने जिवत जगर में रेशम के लोगों की रेशों की कटाई करके कुपूर बनाते हैं और रेशम फाईवी प्रोटिंग से बने होते हैं कुपूर से रेशम के रेशों को प्रत्र करके उनका संसादन क्या जाता है और फिर सम का ठागा बना जाता है इस प्रापन को देले पियाता है पुरिकर रेशम के गागों से रेशम से बस्तर होते हैं